आपका पहला सवाल है, अर्जुन पुरस्कार कब से आरंभ हुआ है? आपके ऑप्शन हैं ए उन्नीस सौ चौंसठ, बी उन्नीस सौ बासठ, सी उन्नीस सौ इकसठ, डी उन्नीस सौ बयासी। आपका सही जवाब हो जाएगा सी उन्नीस सौ इकसठ। आपका अगला सवाल है, भगवान बलराम की पत्नी का क्या नाम था? आपके ऑप्शन है A Revati, B Subhadra, C Rajnigandha, D Manchkunda. आपका सही जवाब है ए रेवती। आपका अगला सवाल है, भक्ति आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? आपके ऑप्शन है A Ramanuj, B Nanak, C Kabir. आपका सही जवाब होगा डी रामानंद। सूर्य और पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी कब होती है? आपके ऑप्शन है ए तीन जनवरी, बी अट्ठाईस दिसंबर, सी नौ सितंबर, डी ग्यारह अप्रैल। आपका सही जवाब होगा ए तीन जनवरी। आपका अगला सवाल है, भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब लागू किया गया था? आपके ऑप्शन है ए उन्नीस सौ चौवन, बी उन्नीस सौ बावन, सी उन्नीस सौ पचास, डी उन्नीस सौ अड़तालीस। आपका सही जवाब होगा डी उन्नीस सौ अड़तालीस। आपका अगला सवाल है, भारत में सर्वप्रथम तेल कुआं कहाँ खोदा गया था? आपके ऑप्शन हैं A Surat, B Makum, C Lakwa, D Digboi. आपका सही जवाब होगा डी डिगबोई। आपका अगला सवाल है, अबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? आपके ऑप्शन है ए गणित, बी भौतिकी, सी वास्तुकला, डी खगोल भौतिकी। आपका सही जवाब होगा ए गणित। आपका अगला सवाल है, इंडिया डिवाइडेड नामक पुस्तक किसने लिखी? आपके ऑप्शन हैं A doctor Rajendra Prasad, B Pandit Jawaharlal Nehru, C Mahatma Gandhi, D Sardar Vallabhbhai Patel. आपका सही जवाब होगा ए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आपका अगला सवाल है, विश्वव्यापी महामंदी द ग्रेट डिप्रेशन कब हुई थी? आपके ऑप्शन है ए 1940, बी 1930, सी 1936, डी 1932।
आपका सही जवाब है बी 1930। आपका अगला सवाल है, भारत में प्रथम पंचवर्षीय योजना कब शुरू की गई? आपके ऑप्शन है ए 1 जून उन्नीस सौ तिरपन, बी 1 जून उन्नीस सौ बावन, सी 1 मई उन्नीस सौ इक्यावन, डी 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन। आपका सही जवाब होगा डी 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन। आपका अगला सवाल है, भारत का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? आपके ऑप्शन है ए विद्युत उद्योग, बी बैंकिंग उद्योग, सी खनन उद्योग, डी कपड़ा उद्योग। आपका सही जवाब होगा डी कपड़ा उद्योग। आपका अगला सवाल है, भारत जीवन बीमा निगम एलआईसी की स्थापना कब की गई थी? आपके ऑप्शन हैं ए उन्नीस सौ चौंसठ, बी उन्नीस सौ छप्पन, सी उन्नीस सौ पचास, डी उन्नीस सौ अड़तालीस। आपका सही जवाब होगा बी उन्नीस सौ छप्पन। आपका अगला सवाल है, मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो क्या है? आपके ऑप्शन है ए बाघ, बी चीता, सी हाथी, डी शेर। आपका सही जवाब होगा डी शेर। आपका अगला सवाल है, पंचवर्षीय योजना प्रारंभ करने के लिए किसकी स्वीकृति आवश्यक है? आपके ऑप्शन हैं ए वित्त मंत्री, बी संसद, सी प्रधानमंत्री, डी राष्ट्रीय विकास परिषद। आपका सही जवाब होगा ए राष्ट्रीय विकास परिषद। आपका अगला सवाल है, किसान क्रेडिट कार्ड योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? आपके ऑप्शन है ए उन्नीस सौ अट्ठानवे में, बी 2000 में, सी 2002 में, डी 2004 में। आपका सही जवाब होगा ए उन्नीस सौ अट्ठानवे में। आपका अगला सवाल है, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब की गई थी? आपके ऑप्शन है ए उन्नीस सौ पचानवे में, बी उन्नीस सौ सत्तानवे में, सी उन्नीस सौ पैंतालीस में, डी उन्नीस सौ उनहत्तर में। आपका सही जवाब होगा ए उन्नीस सौ पचानवे में। आपका अगला सवाल है, दुबई शहर कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन हैं ए बहरीन में, बी कुवैत में, सी सऊदी अरब में, डी संयुक्त अरब अमीरात में।
आपका सही जवाब होगा डी संयुक्त अरब अमीरात में। आपका अगला सवाल है, वायुमंडल की ओजोन परत हमें किससे बचाती है? आपके ऑप्शन है ए कॉस्मिक किरण से, बी गामा किरण से, सी एक्स किरण से, डी अल्ट्रावायलेट किरणों से। आपका सही जवाब होगा डी अल्ट्रावायलेट किरण से। आपका अगला सवाल है, वित्तीय आपात प्रथम बार कितने दिनों के लिए लगाया जाता है? आपके ऑप्शन हैं ए दो महीने, बी चार महीने, सी छः महीने, डी आठ महीने। आपका सही जवाब होगा ए दो महीने। आपका अगला सवाल है, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था? आपके ऑप्शन हैं A Sardar Patel, B Mahalanobis, C Dadabhai Naoroji, D V K R V Rao. आपका सही जवाब होगा सी दादाभाई नौरोजी।